पनेड़ा उपखन शेत्र के भडेडा गौ में, श्री देवनायन मंदिर पर, 5 दिवसी विश्नु महायक का आगाज, श्री-श्री 108 श्री रामेशवर दास ची महराज के अदिक्षेता, तथा श्री-श्री 108 श्री रामप्रिय दास ची महराज, वह सवाई भोज आंसीद के महंत श्री श्री 108 श्री सुरेश दास्जी महराज के सानीदे में मंगल बार को भव कलश यात्रा के साथ किया गया यगचारे पंडित आनन्द व्यास कृपा शास्ती द्वारा वैदिक मंत्र उचार की बीच विदी विधान से गनेश पुजन वो कलश पुजन करवाया गया तत्पश्चात महिलाएं वो कन्याओं ने 108 कलश में जल भरा और याग स्थल की ओर चल परी बैंड बाजों के साथ निकाले गई कलश यातरा में बरी संख्या में महिलाएं सिर पर कलश उठा कर मंगल गीत गाते वे यातरा में शामिल होई साथी अन्य आसपास के गाओं के प्रभात फेरियों का भी संगम हुआ वही कलश यातरा में सामिल शद्धालियों भी देवनरायन की महिमा गीतों की धून पर पूरे रास्ते नास्ते गाते भक्ती बाओ से डूबे रहें कलश यातरा माता जी का खेड़ा भटेरा स्थीत चाउंडा माता मंदिर में शुरू होकर गाओं के मुख्य बस स्टैंड सदर बजार सहीत मुख्य मारगों से निकाली गई और स्री देवनरायन मंदिर पर यग मंड़प तक पहुँची यक्षाला में यकचारे आनंद व्यास कृपा शास्तिन हवन कुंड में वैदिक मंतर उचार के साथ अगने स्थापना की विश्नु महायक के प्रधान कुंड की बोली 4,51,000 में सोहनलाल माली पुतर मदन माली के नाम रही पहले दिन विश्नु महायक के गाउ में 27 जोरों ने हवन कुंड में अहुतिया दी